गीज़ का आक्रामक स्वभाव उन्हें उत्कृष्ट रक्षक बनाता है, लेकिन यह प्रकृति और इतिहास में उनकी अनेक भूमिकाओं में से मात्र एक भूमिका है। प्राचीन संरक्षकों और संदेशवाहकों से लेकर प्राकृतिक घास काटने की मशीनों और सांस्कृतिक प्रतीकों तक गीज़ आश्चर्यजनक और महत्वपूर्ण तरीकों से हमारे जीवन का अभिन्न अंग रहे हैं। प्रागैतिहासिक काल के गीज़ 9.8 फीट तक लंबे होते थे और उनका वजन 1322 पाउंड तक होता था, जिससे वे अब तक के सबसे बड़े पक्षियों में से एक बन गए। गीज़ अपने साथियों और दोस्तों के प्रति वफादार होते हैं। गीज़ को लंबे समय तक साथ रहने के लिए जाना जाता है। अक्सर वे जीवन भर के लिए संभोग करते हैं। इससे उन्हें अपने बच्चों को ज़्यादा प्रभावी ढंग से पालने में मदद मिलती है। जब वे अपने साथी को खो देते हैं तो वो शोक के लक्षण भी प्रदर्शित करते हैं। जैकब the goose British सेना की कोल्ड स्ट्रीम गार्ड्स की दूसरी बटालियन में सेवारत था। वह नियमित रूप से अपने साथियों के साथ गश्त में मदद करते थे और दुश्मनों के बारे में अधिकारियों को सचेत करते थे। गीज़ कुशल नाविक होते हैं। गीज़ अपनी लंबी प्रवासी यात्राओं के लिए जाने जाते हैं। शोधकर्ताओं का मानना है कि वे अपने चोंच में मौजूद मैग्नेटाइट की मदद से सूर्य, तारों और पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र जैसे स्थलों का उपयोग करते हैं। ऐसा माना जाता है कि कनाडा के हंस कनाडा के से उड़कर उत्तरी मैक्सिको तक पहुँच जाते हैं तथा प्रायः हर वर्ष ठीक उसी स्थान पर वापस आ जाते हैं। ये पक्षी बहुत बातूनी होते हैं तथा अपने समूह के भीतर चेतावनी से लेकर अभिवादन तक हर बात को संप्रेषित करने के लिए विभिन्न प्रकार की आवाज़ों, फुफकारों और किलकारियों का प्रयोग करते हैं। बेशक हंसों में प्रजनन के लिए आवाज़ें होती हैं और नर हंस अपने साथी को आकर्षित करने के लिए लंबी लयबद्ध आवाज़ें निकालता है। जब हंस अपने साथी से दूर जाने के बाद उसे दोबारा देखते हैं तो वे अक्सर ऊँची आवाज़ निकालते हैं। प्रागैतिहासिक काल के हंस गायों जितने बड़े होते थे। ये 9.8 फीट तक लंबे होते थे। पाँच मिलियन वर्ष पूर्व मियोसीन काल के दौरान आधुनिक ऑस्ट्रेलिया में रहते थे। इस विशालकाय पक्षी का अधिकतम वजन 600 किलोग्राम था। यह न केवल अब तक का सबसे बड़ा हंस था, बल्कि सबसे बड़े पक्षियों में से भी एक था। हड्डियों की संरचना में पाए गए कुछ कारक दर्शाते हैं कि यह संभवतः एक उड़ने में असमर्थ पक्षी था।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हंसों के चेहरे पहचानने के लिए प्रशिक्षित किया गया है। वियना में कोनराड लॉरेंज रिसर्च सेंटर के शोधकर्ताओं की एक टीम ने एक एआई प्रोग्राम को हंसों के चेहरे पहचानने का प्रशिक्षण दिया है। इस तकनीक की सहायता से वे हंसों के झुंड के भीतर सामाजिक संरचनाओं को अधिक स्पष्टता से ट्रैक करने में सक्षम हैं। गीज़ अत्यधिक ठंड को सहन करने में सक्षम हैं। यद्यपि गीज़ को गर्म मौसम में उड़ने के लिए जाना जाता है, लेकिन वे ठंडे तापमान में भी जीवित रहने में सक्षम हैं। उनके पंखों की बाहरी परत एक तैलीय आवरण होता है जो सुनिश्चित करता है कि वे सूखे रहें, जबकि उनका निचला रोएँदार आवरण, जिसे गूज डाउन के नाम से जाना जाता है, उत्तम इंसुलेशन प्रदान करता है। इससे उन्हें ठंड आर्द्रभूमि में चल, चलते और तैरते समय अपने पैरों को गर्म रखने में मदद मिलती है। दुनिया भर में लोक कथाओं और पौराणिक कथाओं में गीज़ की महत्वपूर्ण भूमिका है। हंसों को प्रायः प्रजनन क्षमता, सृजनशीलता और यहाँ तक कि वफादारी के प्रतीक के रूप में देखा जाता है। प्राचीन मिस्रवासियों का मानना था कि वे मृतक आत्मा का प्रतिनिधित्व करते हैं तथा स्वर्ग और पृथ्वी के बीच संदेशवाहक होते हैं। ऊंची उड़ान भरने वाले हंस वाणिज्यिक विमानों के लिए दुःस्वप्न हैं। प्रवास के दौरान एक बार हेडेड गूज को 7290 मीटर की ऊंचाई पर उड़ते हुए देखा गया। बार बार हेडेड गूज सर्दियों में दौरान हिमालय के ऊपर से भारत के गर्म क्षेत्रों में उड़ते हैं। इन ऊंचाइयों पर उनके पास समुद्र तल की तुलना में आधे से भी कम ऑक्सीजन है, जहां अतिरिक्त ऑक्सीजन के बिना मनुष्य जीवित नहीं रह सकता। हालांकि केवल बार हेडेड गूज ही इतनी ऊंचाई पर नहीं उड़ता, बल्कि कई गूज तो विमानों के लिए बड़ी समस्या बन जाते हैं। उदाहरण के लिए कनाडाई गीज़ के कारण ही 15 जनवरी 2009 को यूएस एयरवेज फ्लाइट पंद्रह हडसन नदी में दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी। हंस सामुदायिक पालन पोषण का अभ्यास करते हैं। कुछ हंस प्रजातियों में कुछ माता पिता सभी बच्चों की देखभाल क्रेच प्रणाली से करते हैं, जिससे उनके बच्चों में जीवित रहने की दर अधिक हो जाती है। माता पिता बच्चों की देखभाल का काम बारी बारी से करते हैं ताकि वे चारा इकट्ठा कर सकें और हंसों से संबंधित अन्य गतिविधियां कर सकें।
कभी-कभी इन्हें गैंग ब्रूड्स के नाम से भी जाना जाता है। ये एक समय में 80 से अधिक बच्चे पैदा कर सकते हैं। चीनी संस्कृति में हंस प्रेम और वैवाहिक निष्ठा का प्रतीक है। हंसों की दृष्टि अविश्वसनीय होती है। अगर आप छिपकर हंस का पीछा करने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको मुश्किल होगी। इसका एक कारण उनकी दृष्टि भी है। उनकी आंखें उन्हें हमसे अधिक दूरी पर भी अधिक विस्तार से देखने की क्षमता प्रदान करती हैं। साथ ही उन्हें अल्ट्रावायलेट प्रकाश को देखने की क्षमता प्रदान करती हैं। प्राचीन रोम को एक बार पवित्र हंसों द्वारा बचाया गया था। प्राचीन रोम के लोगों के लिए गीज़ एक महत्वपूर्ण प्रतीक थे और देवताओं की रानी जूनो का पवित्र पशु माना जाता था। कुछ अंगूर के बागों में प्राकृतिक कीट नियंत्रण के लिए गीज़ का उपयोग किया जाता था। गीज़ कई तरह के कीटों और खरपतवारों को खाकर कीटों को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। इटली से लेकर दक्षिण अफ्रीका तक के अंगूर के बागों और कृषि भूमि में प्रदूषण और लागत को कम करने के लिए गीज़ का उपयोग किया जाता है। वे खेत में घूमते समय कीड़ों मकोड़ों और खरपतवारों को खाने के साथ साथ मिट्टी को उपजाऊ बनाने में भी मदद करते हैं। हंस प्रायः पानी पर या एक पैर पर सोते हैं। ऐसा माना जाता है कि गीज़ पानी में अपने सिर को अपने पंखों के नीचे छिपा कर सोते हैं। वे ऐसा कर इसलिए करते हैं क्योंकि उनके ज़्यादा आम शिकारी पानी में उनका पीछा नहीं करते। उनका नींद चक्र भी हमसे कहीं अधिक तेज होता है, जिससे वे हर कुछ मिनट में जाग कर यह सुनिश्चित कर लेते हैं कि वे कहीं दूर तो नहीं चले गए हैं। जीव वैज्ञानिकों का मानना है कि हंस और अन्य जल पक्षी गर्मी को नियंत्रित करने के लिए एक पैर पर सोते हैं। एक पैर को अंदर की ओर मोड़ने का मतलब है कि दोनों पैरों को गर्म करने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि ये बैठने का एक आरामदायक तरीका भी हो सकता है। कनाडा में तैनात होने के दौरान जैकब द गूज को फ्रांसीसी विद्रोहियों के खिलाफ अपने वीरतापूर्ण कार्यों के लिए स्वर्ण गोरेट गोरगेट और एक अच्छे आचरण की अंगूठी प्रदान की गई थी। 1842 में लंदन लौटने पर जैकब ने रेजिमेंट के लंदन स्थित पोर्टमैन स्ट्रीट बैरक में अपना कार्य जारी रखा। धन्यवाद। जय हिंद।